तो गाइस अभी इसको कर देते हैं इसके बैरल को ओपन, कुछ इस तरीके से होगी। देखिए दो नंबर का छर्रा डाला, अब इसको कर देते हैं बंद। अब इसमें लगाते हैं पटाखा। अब इसकी बारी आ गई गाइस चलाने की, फायर करने की। Hello guys, welcome back to my new video. और कैसे हैं आप सब लोग? आने वाले दिनों पे गाइस दिवाली है। मेरे और मेरे परिवार की तरफ से आपको दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं गाइस। खुशियों का त्योहार आने वाला है गाइस। तो दिवाली के शुभ अवसर पर गाइस मैं आपके लिए कुछ ऐसा लेकर के आया हूँ कि आप उसे देख करके बहुत खुश होंगे और आप भी उसको अपने दिवाली के गैजेट में यूज़ कर सकते हैं। नॉर्मली दिवाली में हम क्या करते हैं, दिए, लाइट्स वगैरह, ये सारी चीज़ें ज़रूरत होती हैं हमको। और एक चीज़ और जिससे दिवाली अधूरी है तो गाइस वो क्या, पटाखे। तो आज मैं आपके लिए गाइस यही लेकर के आया हूँ। वो मैं आपको एक ऐसी चीज़ दिखाऊंगा जो आपको पटाखों की जगह वो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो वो बेसिकली आपको दिवाली में बहुत काम आएगी, क्योंकि बेसिकली पटाखों में जो हम यूज़ करते हैं तो उसमें बहुत धुआं और पोल्यूशन बहुत हो जाता है। तो एयर पोल्यूशन, पूरा वातावरण जो होता है पूरा डस्ट गंदा गंदा सा हो जाता है, तो उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत भी होती है। जिनको सांस की प्रॉब्लम है, जिस किसी भी तरह की स्किन की एलर्जी किसी को है और किसी को सांस की प्रॉब्लम है, तो उन लोगों को बेसिकली बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है दिवाली के के बाद, क्योंकि वो पॉल्यूशन इतना होता है एटमॉस्फेयर में। तो फिलहाल मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि एक ऐसी चीज़ है जिससे आपको एयर पोल्यूशन ज़्यादा नहीं होगा, आप उससे बच सकते हैं एयर पोल्यूशन फैलाने से। तो बेसिकली अभी फ़िलहाल मैं आपको वही चीज़ दिखाऊंगा। और गाइस वो चीज़ है जो आप दिवाली में यूज़ कर सकते हैं एज अ क्रैकर के तौर से। तो वो गाइस चीज़ है ये। जी हाँ गाइस, ये है वो। और इसको आप यूज़ कर सकते हैं अपने दिवाली के गैजेट पे और एज अ क्रैकर यूज़ कर सकते हैं। और ये क्या चीज़ है ये बताऊंगा मैं आपको अभी। तो गाइस वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए।
नहीं नहीं नहीं, नहीं साळुंखे यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़।
तो welcome back guys. जो मैं आपको बता रहा था वीडियो में कि ये क्या चीज़ है, तो मैं आपको बता दूं बेसिकली गाइस ये दो एम एम की एयरगन है और ये बेसिकली एज अ क्रैकर भी यूज़ कर सकते हैं आप दिवाली में, और इसका रिस्पॉन्स भी बहुत अच्छा है। ये मैंने पिछले चार साल पहले ख़रीदी थी और इसका क्या क्या काम होता है वो मैं आपको बता दूंगा इस इसका जो काम होता है वो काम होता है, इसमें दो एम एम का छर्रा पड़ता है और आगे इसका पटाखा पड़ता है। मैं आपको अभी इसका जो शूटिंग होगी और जो उसकी साउंड होगी वो आपको मैं सुना दूंगा। फिलहाल तो मैं भी आपको उसका स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। तो गाइस ये एयर गन है और इसमें दो नंबर का छर्रा पड़ता है कुछ इस तरीके से। ये देखिए, ये इसका बोर है और इसमें दो एम एम का छर्रा पड़ता है। मैं आपको दिखा देता हूँ वो छर्रा किस तरीके का है। इस तरीके से इसका पैकेट होता है। तो बेसिकली जो मेरे पास इस समय जो एयर गन है वो दो नंबर एयर गन है, उसमें दो नंबर का ही छर्रा पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आपके पास एक नंबर की गन है तो उसमें दो नंबर का छर्रा पड़ा डाल दो, तो गाइस ऐसा नहीं हो सकता। एक नंबर का में एक नंबर का छर्रा पड़ेगा और दो नंबर में दो नंबर का छर्रा पड़ेगा।
बहुत तेज हो रहा है।
तो बेसिकली मेरे पास दो नंबर की छर्रे वाली गन है तो उसमें दो नंबर का छर्रा ये होता है गाइस। ये देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से। आप ये सोच रहे होंगे ये लोहे का है गाइस, मगर मैं बता दूं आपको ये लोहे का नहीं है। देखिए ये बेसिकली जो होता है रबर का छर्रा होता है। अब मैं इसको दबाना चाहूँ तो मैं बेसिकली इसको दबा सकता हूँ आराम से। देखिए ये देखिए पिचक गया, ये देख सकते हैं आप। तो गाइस ये रबर का छर्रा है और ये किस किस काम में आता है मैं आपको बता दूं। इस ये बेसिकली देखिए एयर गन है। किसान होते हैं वो खेत में जो चिड़िया हो जाती हैं और आ जाती हैं तो उसको भगाने के लिए, उनको मारने के लिए नहीं गाइस, उनको भगाने के लिए फायर करा जाता है ताकि वो खेत को नुकसान ना दे और किसी तरीके से फसल को नुकसान ना हो। तो ये उसी के लिए होती है, एयर गन होती है। दूसरी, आपके घर में कोई बंदर वगैरह आ जाते हैं, जंगली बंदर, वो बहुत नुकसान करते हैं बंदर, तो बंदरों को भगाने के लिए आप उनको यूज कर सकते हैं। आप उनको साउंड से भगा दें वो भाग जाएंगे, इसको देखते ही भाग जाएंगे। मारने की जरूरत तो है पड़ती नहीं, क्योंकि और अगर मारेंगे भी तो उनके जैसे अगर सपोज हाथ में आंखों से बचाना होता है, सिर्फ आंखों से बचाना होता है, चाहे वो बच्चों के साथ हो चाहे बड़ों के साथ हो। गाइस इसको आंखों में कभी भी इस, इसको यूज ना करें। इसका जैसे ये है, इसको कभी भी आंख में शूट ना करें, इसको इस तरीके से कभी आंख में शूट ना करें। और जब भी शूट करें तो हाथ पैरों में या इस तरीके से शूट कर सकते हैं अगर करना चाहें तो। वैसे तो कोई करने की जरूरत नहीं है, इसको सिर्फ आसमान में फायर करें तो वैसे ही बंदा भाग जाएगा, चाहे वो जानवर हो, चाहे वो चिड़िया हो, चाहे कोई भी हो। तो नॉर्मली इसको जो आप यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। देखिए अभी मैंने नॉर्मली छर्रा नहीं लगाया इसमें, देखिए छर्रा तो ये रखा हुआ है, तो अभी मैंने ब्लैंक इसकी फायर करा, ठीक है। अभी मैं आपको उसका फायर दिखाऊंगा छर्रे के साथ और इसका पटाखा। पटाखा देखिए अभी छर्रा तो मैंने आपको दिखा दिया, ये इसका ये छर्रा है, ये छर्रा है इसका। अभी आपको मैं इसका पटाखा भी दिखा देता हूँ। तो देखिए गाइस ये डब्बे में पटाखा आता है इसका, और ये कुछ इस तरीके से होता है गाइस, ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से होता है। इसको लगाया जाता है इधर ऐसे करके और टाइट से मार दिया जाता है ऐसे करके, और छर्रा यहाँ पर लोड होता है, फिर फायर कर दिया जाता है फटंग करके। अभी तो फिलहाल मैंने छर्रा लोड नहीं करा है तो अभी ब्लैंक है। ये देखिए, अभी आपको मैं छत पे जाकर के इसका फायर का शॉट दिखाता हूँ, आप देखिएगा और मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी इसकी साउंड।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
तो गाइस अभी आ गया हूँ मैं छत पे, तो अभी आपको इसकी मैं साउंड सुनवाता हूँ इस एयर गन की। और अभी मैं इसका पटाखा भी ले आया हूँ और इसका छर्रा भी ले आया। दो नंबर का छर्रा है और पटाखा है। तो ये जो इसका छर्रा है ये दो नंबर का छर्रा है गाइस। ये अब जो अभी मिला मुझे, ये मिला पचास रुपये का दो नंबर का छर्रा, और जो पटाखा मिला वो मिला मुझे साठ रुपये का। तो गाइस ये जो पटाखा वो एक नंबर बंदूक में भी लग जाएगा, दो नंबर बंदूक में भी लग जाएगा, मगर ये छर्रा नहीं लगेगा, ये दो नंबर की बंदूक में ही लगेगा। जो दो नंबर की बंदूक है, जैसे कि मेरी ये दो नंबर की बंदूक है, उसमें ही लगेगा। तो फिलहाल तो ये ही मैन की बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। तो अभी मैं आपको इसकी सुनाता हूँ साउंड। तो गाइस अभी इसको कर देते हैं, इसके बैरल को ओपन, कुछ इस तरीके से होगी। देखिए अभी मैं इसको ब्लैंक चलाता हूँ, इसकी ब्लैंक में आवाज़ सुनिएगा आप, हल्की है ना। देखिए कुछ इस तरीके से इसे ओपन करते हैं, यहाँ से लगाया जोर, ये ये ओपन हो गई गाइस। अब इसमें मैंने ये देखिए इस पे दो नंबर का छर्रा डाला कुछ इस तरीके से, ये देखिए पड़ गया। अब इसको कर देते हैं बंद, ये हो गया बंद। अब इसमें लगाते हैं पटाखा। पटाखा लगाने के बाद थोड़ा सा इस तरीके से इसको हम कर देंगे टाइट ताकि लूज ना हो। अब इसकी बारी आ गई गाइस चलाने की, फायर करने की। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में और इसकी करते हैं फायर। तो गाइस फाइनली आप तैयार हैं इसकी साउंड सुनने के लिए? One two three start. Guys कान सुन्न हो गए। तो गाइस कैसी लगी आपको इसकी साउंड? एक नंबर लगी? एक नंबर है गाइस, यकीन मानिए बिल्कुल यहाँ से चलाया और ये कान सुन पड़ गया, देखिए लाल पड़ गया होगा।
देखिए गाइस, और ज़्यादा इसमें धुआं भी नहीं था। तो अभी फ़िलहाल मैं आपको यही बताना चाह रहा था गाइस, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं और ज़्यादा इसमें खर्चा भी नहीं है और आपकी दिवाली भी बहुत अच्छी तरीके से बन जाएगी इसमें और अच्छा भी लगेगा आपको। बेसिकली आपको लगेगा भी हाँ भाई भारी भरकम कुछ चीज़ है। और इसकी कोई, इसमें कोई लाइसेंस की भी ज़रूरत नहीं पड़ती नॉर्मली गाइस, ये आराम से बगैर लाइसेंस के रख सकते हैं। इसमें एयर गन है ना, तो उसमें आपको लाइसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें चिड़िया विड़िया भगाने के लिए होती है। तो दिवाली में भी इसका यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि दिवाली में इस समय बहुत आती है बिकने के लिए। लोकली मिल जाएगी आपको पाँच छः सौ रुपये की, मतलब लोकल लोकल होती है, बेकार होती है। अब देखिए पाँच सालों से यूज़ कर रहा हूँ, चार पाँच सालों से, और अब तक टिंच है। बस एक बार मैंने सर्विस कराई थी इसकी, क्योंकि मैंने इसमें कुछ <laughs> गड़बड़ी कर दी थी, तो उसके चक्कर में मुझे ढाई सौ रुपये इसके लगे, तो बाद में सही हो गई। जहाँ से मैंने ली थी उनसे सही करा दी थी मैंने। तो देखिए गाइस, फिलहाल मैं आपको एक बार वंस अगेन आपको एक बार फिर सुना देता हूँ उसकी आवाज़। तो गाइस अभी डाल दिया इसमें दो नंबर का छर्रा, कर दिया बंद, और इसमें लगा दिया पटाखा और कर दिया बंद। अब दूर हो जाता हूँ मैं थोड़ा, और वन टू थ्री, लाजवाब शूट, बहुत मज़ा आया ना गाइस।
मजा आया।
तो आप भी ले सकते हैं। अभी फ़िलहाल आपको यही दिखाना था। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा गाइस। आपके लिए लेकर के आया हूँ मैं इतनी दूर से, क्योंकि मेरे घर से बहुत दूर मिलते हैं ये। अभी मेरे पास ख़त्म हो गए थे, ये छर्रे भी ख़त्म हो गए थे और पटाखे भी ख़त्म हो गए थे। मैं बहुत दूर से लेकर के आया ये ख़रीद करके। तो ये बिंद्रा करके शॉप है वहाँ पर जंक्शन रोड पे, वहीं पर ही टोटल काम होता है बरेली में, जंक्शन रोड है, तो वहाँ पर आ, सारा इसका गन्स का वहीं काम होता है। तो आप देख सकते हैं। आप बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। तो अभी तो फ़िलहाल आपके लिए यही था गाइस, यही दिखाना था आपको। कैसी लगी ज़रूर बताइएगा वीडियो में, कमेंट में ज़रूर बताएं कैसी लगी आपको। तो फ़िलहाल तो गाइस आपको अभी यही दिखाना था मेरे को कि दिवाली में आप इसका यूज़ कर सकते हैं और बहुत अच्छा आपका फ़ायदेमंद है और कुछ भी ज़्यादा पॉल्यूशन नहीं होगा, आपको भी अच्छा लगेगा, मज़ा भी आएगा। और ये आपकी काफ़ी भारी भरकम गन भी है। लेने जाएँ इतने सारे पटाखे तो नॉर्मल पाँच दस हज़ार तो ऐसे ही खर्च हो जाते हैं, और उससे तो बहुत ज़्यादा सस्ती है और काफ़ी यूज़फुल भी है भगाने के लिए। चिड़ियों भिड़ियों को आपके घर में नुकसान कर रहे हैं, बंदर आ रहे हैं, तो उसको भी भगाने के लिए काफ़ी कामयाब है इसके लिए। तो आप बेसिकली देखिए अभी इसका यूज़ तो काफ़ी है आगे चल के भी, ये नहीं कि दिवाली के समय, दिवाली के बाद भी इसका यूज़ रहता है। तो आप प्लीज़ मुझे बताइएगा आपको ये गन कैसी लगी और आपके यूज़फुल प्रोडक्ट में है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा। अगर आपको वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।
क्या बढ़िया था गुरु।
Please like share comment और चैनल पर नया है तो चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब गाइस। मैं आपके लिए फ्यूचर में ऐसी वीडियोस लेकर के आता रहूँगा। तो गाइस मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Once again happy Diwali, tata bye bye, नमस्ते।
मेरे तुम्हारे सबके लिए Happy Diwali, सारे सितारे उसके दिए Happy Diwali. मेरे तुम्हारे सबके लिए Happy Diwali, सारे सितारे उसके लिए Happy Diwali.